गुजरात माच छिला 24 का लख्म कुर्मन अनवा अग्यार सुचोंतेर केस अग्यार दर्दीना मौध तेरह सुचोंतालिस दर्दी थाया डिस्चार्ज स्थानिक स्वराजनी चूंखनी माते काले भाज़कनी महत्वानी बाठत तमाम जिला प्रमुक अने चूंखनी इंचार्ज साथे स्पियेम रदेश प्रमुक नी चर्चा आगनी दुर्गितनाओ नी रोखवा नवी फायर रेगुलेशन सिस्टम जाहिर नवा फायर अनोसी ओनलाइन मर्शे वियू परमीशन वकते फायर सेफ्टी सर्टी जरूरी चौद करोड नी उचापतना केस मा विपूल चौदरी ना चार दिवसना रिमान मंजूर लेखित निवेदर मा कहू आज सागर दान उकाउभाण न थी आवतिकलती राजेना इंटर्ण डॉक्रोरो अनिश्चुतकार नी हर्तार पर स्टाइपेंड अने मानद वेतन वधारवानी छे मा आजे पन राजे मा वर्सादी मा होल नवसारी तापियने डांग जिला मा वर्साद हजू 24 का लाखनी छागर नमस्कार दिर्शक मित्रो स्वागत छे आपनू उच्छु आपनी साथे दीपाशर्मा किकलाक दंपती वा होय छे जने विखुटा इश्वर पन पारी शकतो नथी वर्सोना सजीवन पछे जारे विदायनों वखत आवे छे त्यारे ए अंतिम गडियो मा पन एमने विखुटा पारी शकाता नथी गॉंडलना दंपती साथे पन आवुच कैक थायू अमर प्रेम ने कोरोना पन करीना शक्यो अलग गॉंडलना दंपती नो अनोखो प्रेम छेक सुधी त्रपन त्रपन वरश सुधी जिव्या साथे आने मत आव्यो तोपन साथे मींची आखो बुच परिवार ना बन्ने मोभी निसहविदाय फास्ट लाइफ बच्चे आजे आपने घणा जोडा एवा पन जोईये छे के जे किटलाक महिना मापन विखुटा पड़ी जाई छे छुटा छेडा लेवु साव रमत थाई गवुचे एवा माएक दंपती एवु पन छे जे हवे तो मात्र यादो मा बच्च्यू छे पन त्रेपन त्रेपन वरश नू सहजीवन वितावया पच्छी जरे आवयो वृद्ध दंपती ने कोरोना थाओ तो अंतिम घडी मापन बन्ने एपूरो साथ निभाव्यो गॉंडल ना स्टेशन प्लोट विस्तार मा रहता परिवार ना मोभी ने कोरोना आभडी गयो पंदर दिवस पूर्वे बन्ने ने राजकोट नी होस्पिटल मा खसड़ाया हता दंपती आम तो संपुर्ण तंदूर स्थ हतु पंद कोरोना नो घा जिर्वी शक्यों नहीं सवथी मोठी वाद छे जार जोतिश भाईये दम तोड़्यो इस आथे श्तरना पतनी दिव्यानी बहने पड़ वीस मिनिट माज अनंत नी वाट पकड़ी अमने लोकों ने जे सिविल ना स्टाफ ना अमने लोगों थे शेक्योरेटिश मंडी ने डोक्टर सुधी टुप सारी दे काम करता हाथा था वाण अचानक एमनी तब्यात भधार खराब था था येमने मारा पीता ने पहला वेंटिलेटर उपर लेवाम आगया एमनी तब्यात सुधाराव पर थी मदर नी टब्यात पहन सुधाराव पर थी पहन अचानक दुस्त घिवोष निने आव हैरोगार बार बार प्रेकी स्वार ना श्वाँ छवाँ आगया पहला मारा मदर ना पिला मारा फादर ना आउसान ना समाचार मुनने ओस्पिटल स्टाप दोरा आप माया तियार बाद 20 मिनिट परशी मुजर ना समाचार रहा लोकनू जीवन खुब सरोल लेतू 20 मिनिट ना गाडा माज घरना बनने मोभीन उम्रुत्यू थाई जवा थी बुच परिवार मा कलपांत मच्यो छे जोके सवना मुखे एक वाद तो छेज के केटलू आदर्श सह जीवन 53-53 वरश सुधी आ कड़ युग मां शामती साथे जीव्या अने जारे अंतिम घड़ी आवी तो विदाय पन साथे ली थी बुरो रिपोर्ट मंतवे निूज गुजरात उनिवर्सिटी ना संस्कृत विभाग मां प्रथम मुस्लिम विध्यार्थी निये इतिहास रचोशे मुस्लिम विध्यार्थी नी कुरेशी सल्मा ये संस्कृत मां पीएचिडी करी शेहर नू गौरो वधारवानी साथे एक अनोखी मिसाल रजु करी गुजरात उनिवर्सिटी ये कुरेशी सल्मा ने गुजरात उनिवर्सिटी संस्कृत विभाग मां पीएचिडी नी पदवी एनायत करी पाच वरश बाद उनिवर्सिटी मां कोई मुस्लिम विध्यार्थी ये और डिगरी मेड़ी ये होई तिवी प्रथम गटना जे 56 वरिश बाद गुजरात उनिवर्सिटी मां सरजायो रेकोर्ड संस्कृत विशय साथे मुस्लिम यूवती ये पुर्ण करी पीएचिडी संस्कृत नी ये भी ते धुन लागी के रुची ने पीएचिडी मां तब्दील करी अम्रेली जिल्लाना लीलिया तालुकाना इंगुराणा गामनी सलमा कुरेश रिये 2017 मां सप्टेंबर मां गुजरात उनिवर्सिटी मां पीएचिडी प्रवेश परिक्षा अने इंटर्व्यू प्रक्रिया पास करिया बाद आर्ट्स फेकल्टी मां संस्कृत विशय मां अध्यापक डॉक्तर अतुल कुमार उनागर नी गाइडशिप मां पीएचिडी शरू करियू धुरन दस बाद धुरन अग्यार आट्स मां प्रवेश लिधो अने त्यार्थीज संस्कृत मां रुची लागी गई अने धुरन बार मां पन संस्कृत विशय साथे बौड परिक्षा पास करी हवे आजे एज संस्कृते सल्मा ने अनेरी सिध्धिय पावी छे सल्मा गुजरात उनिवर्सेटी संस्कृत मां थी पीएचेडी करनारी 56 वरश बाद कोई मुस्लिम यूती बनी गई छे अने गुजरात उनिवर्सेटी मां में पीएचेडी नी एंट्रेस कली कम्पलीट करी अने त्यार पच्छी मारी पीएचेडी नी जर्नी चालो थाई छे अने मारा मार्कदर्शन डोक्टर अतुल कुमार उनागरसरना हात नीचे में पीएचेडी कर्यू छे पुराणे शु निरुपिता शिक्षा पद्धती ही एकम अध्ययनम अने में आ विशेमा पुराणमा जे प्राचिन शिक्षन पद्धती छे अने जे अत्याननी भर्तमाननी शिक्षन पद्धती छे एनो तफावत शूँ छे एमा शूँ घटी रहियू छे प्राचेन शिक्षन पद्धतिना जे आदर्शू मुल्यो गुरुशिश्य परंपरा मातापिता ने आदर सन्मान गुरुजी ने आदर सन्मान एनू महत्व में समझावियू छे अने अत्यारे वर्तमान समय मा एनी पुराणों मा निरूपित शिक्षन पद्धति पर करी पिएचडी गुजरात युनिवर्सिटी तरफ थी अपाई डिग्री सौराष्ट युनिवर्सिटी मा थी संस्कृत साथे बिये कर्यू भावनगर युनिवर्सिटी मा थी संस्कृत साथे एमेनी डिग्री मेडवी सल सल्मा कुरेशी ने गीता पुराण माचवानों शौक संस्कृत विभाग मा अत्यार सुधी कोई मुस्लिम महिलाए पीएचडी नथी कर्यू सल्मा कुरेशी संस्कृत साथे पीएचडी थनारी प्रथम मुस्लिम महिला बनी छे पुराणों मा निरूपित शिक्षन पधत्ती आ विश्याई पर पोतानों अभ्याज संस्कृत मा पुर्ण कर्यों छे जे बदल पीएचडी नू नोटिफिकेशन युनिवर्सिटी तरफ थी आपायो हतु गुजरात युनिवर्सिटी मा उगुणी सो चोंसर थी संस्कृत विभाग चाले छे जमा सलमा कुरेशी सिवाए कोई मुसलिमे आज सुधी आविश्याई मा पीएचडी माटे एड्मिशन लीधू नहतु अपहला गुजरात मा एकज मुसलिम महिलाए सावराष्य युनिवर्सिटी थी पीएचडी कर्यों छे संस्कृत ना प्रोफेसर बनवानी सलमानी इच्छा सौथी प्राचिन भारत ये भाषा संस्कृत नू महत्वा घर्तु जई रहो छे तेरे बीजी तरफ संस्कृत नू महत्वा समझी ने अम्रेली जिल्लानी मुसलिम विध्यार्थी निया आभ्यास कर्यों छे जे गौरवनी वाद छे गीता, पुराणो, धर्मग्रंथो, वांचवानो पहला थीज सलमाने शोक हतो जेती तेने स्कूल थीज संस्कृत मां पीएचीडी करवानू नकी करीली धुहतु आयूश यागनिक साथे ब्यूर रिपोर्ट, मन्तवे नियूस भुकम्प बात कच मां उद्योगों ना आगमन थकी जिल्लानो विकास थायो वात करीए नमक उद्योगनी दिश्मा सवती वधु नमक असरहदी कच्छ जिल्लामा उद्पादित थाय चे परन्तु कच्छ ना नमक उद्योगना पन प्रश्णों चे जेनो निवेडो आउतों न थी कच्छ नो नाम चिन नमक उद्योगना प्रश्णों निवेडो क्यारे अनेक वण उकेलिया प्रश्णों नो जवाब मांगेश मीठा उद्योग सवलोतो वधे तेवी सोल्ट एसुशेशन नी मांग कच्छ ना प्रवेश द्वार सुरजबारी तेलेई कंडिला अने जखो सुन्धी गुजरात नो सवथी मोटो नमक उद्योग धमधमी रहोशे राज्यमा सवथी वधू दर्या की नारो कच्छने मोले होशे जेती पूर्व कच्छ विस्तार मां मीठा उद्योग नो खुब अजविकास सवशे सुरजबारी दर्या इखाडी विस्तार मां विपुल प्रमान मां मीठानू उद्पादन थाईशे अ मीठू कच्छना उद्योगों औने बहार विदेशों मां आया थाईशे राज्यमा सवथी वधू मीठानू उद्पादन कच्छना नाना रण विस्तार मां थाईशे कच्छ थी दरवर्षे हैसे थी 9,00,000 तन मीठो निकास थाईशे गुजरात रिफाइंड सॉल्ट मैनुफेक्चरिंग वेलफार एस्टिशिशन ना प्रमोक बचुभाई आहीर जनावियो के कोरूना महमारी ना समय मां लोकडाउन समय मजोरोनी अचत अन्या परिबलो समय पन मीठा उध्योक द्वारा जिवन जरुरात नी वस्तो नमक ना भाव मां कोई वधारो करायो नहतो चालू वर्षे वधारे वर्षात थवा थी नुक्षानी थे यहती जे हाल मां रिपेरिंग थे रहो शे हाल मां प्रोडेक्शन चालू शे जे थी आयोडाइज नमक हवे बजार मां आवश नमक ध्योग नी कचेरी जयपूर्थी कचलावा मांग बंदरो पर सवलोतो वधार्वामा आवे र्याजेना सवती मोटा मीठा उध्योग ने स्पर्ष्टा प्रश्णो घणा शे जेनो ताकी दे निवेडो आवे ते खुब जरूरी शे अक्षेतर साथे संकलायला आने अडवोकेट मुरारी लाल शर्माय जनावियू कि कच्चमा देशनों सवती वधू नमक उत्पादन थाएश आयोडी नमक उपरांद उध्योगों माटे वपरातू नमक पौन कचमा जबनेश नमक नी मोटा भागनी जरूरात कच्चना उध्योगों ज संतोशेश जैनी पाचाननू कारण शे कच्च पासे विशाल दर्याई पट्टोश मीठानी निकासाई तोज महत्तमा आवक मली शके कच्च पौताना अगर्या आने नमक उध्योगने कारणे समगर विश्वमा परख्याते श जो के तमनी ओफिस जैपूर माश जो खरेखर कच्च मा लावी जोईये ते विस्तानी को नी माग श अवे आ मीठा होत पादनने तमें जो फोरेन एक्सपोर्ट करी सको तो खोब घणूबदो रेवेन्यू मड़े हैंचे हाले कच्च मा जे कनला पोट पर एक येटी चे ए मीठा माटे पाड़वेली चे अवे बीजी बेज येटी ओ पर आवे तो अईया थी मीठानो एक्सपोर्ट खोब थाई सके और एनो लाव मड़ी सके जखव बंदर थी ने बीजा पोटो थी पर ना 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 प्रमाण मा मीठानो एक्सपोर्ट थाई से परन्तो कंडला पोट एक मेजर पोट सता अईया जो विक्सावा मावे तो खुब बदूम बिठा उत्पादनो लाव मड़ी सके येशे कंडला बंदर ए जीटी बधार वा आहवान कंडला बंदर मीठाना निकास माटे अलग थी जीटी आवेली शे आउ प्रांत अन्य बंदरो पर थी पन मीठू रवाना थाई शे जे सवलोतो वधे तो हीना लोकों ने वधू आवक मली शके सरकारने पन वधारे आवक खासो सवधी वधू नमक कच्छमा मले शे कौशिक शाया मंतवे न्यूज भूज कोरुनाना वत्ता जाई रहला केसो अने गुजरात सरकारदवारा लादवा मा आविला नाइट कर्फियू ने कारणे मुठा लगन समार अंभोनू आयोजन डैमेंड सिटी सूरत वरोदरा राजकोट अमदवाज जेवी सिटी माटे पड़कार जनक मनियू छे इवामा गुजरातियों तानों तोड शोधी काडियों छे जा कंट्रोल मा कोरोना छे तेवास थाने गुजरातियों डैस्टिनेशन वेडिंग उठ वी राचे आखरे कई छे आ जग्या जे लगना करवा माटे वरवधूनी पहली पसंद बनी छे आओ जोईए डैस्टिनेशन दमण नाइट करफ्यों ए सरजी उपाधी छता गुजरातियों ने नथी कोई व्याधी पोरोना काड मा आवियो छे घरे रूडू अवसर डैस्टिनेशन वेडिंग मा बाकी नहीं रहे कोई कसर कोरुना काड मा दमण ना होटेल अने रिसोर्ट मालिकों ने खूब नुकसान थे उचे तरह लगनानी सिजन तिमना माटे आशानों किरण बनीने आवी छे दमण होटेल्स एंड रेस्टोरेंट मा दमण मा रोजना सरिराश पंदर लगनों थे रहा छे जे मा थी मोटा भागना बुकिंग गुजरात सरकारे कोरुना संकरमन ने फैलातू रोखवा माटे मेट्रो सिटी मा नाइट कर्फियू करया पच्छीना छे गुजरात मा नाइट कर्फियू ने फगले लोको दमण तरफ डेसिडिंशन वेडिंग बाजों में वड़्या छे दमण होटेल्स एंड रेस्टोराण मालीकों नू कहवू छे के आ ट्रेंड 15 डिसेंबर सुधी रह छे दमण मा नाइट होल्ट न थी त्यारे महमानों नी मौडी रात सुधी एंजॉय करी शके छे जे थी आहियां छेला 10 दिवस्ती गुज्जुओ जमावडो जामें उछे अने गुज्रात मा नाइट कर्फी होवाने काने थोड़ी अगवर्दा पड़ेवू अमने जनाता अम्वे ते माटे दमण ने प्राधा ने आपी ने प्रावरिटी मा मुखी ने एक लिमिटेड मर्यादित लोकों नी संख्यामा बोलावी ने देस्टिनेशन वर्ण करूँ छे 15 डिसेंबर सुधी देस्टिनेशन दमण मा लगनो नू बुकिंग लगन नी साथे दमण मा बीच नी मजा चलाई कटफाडिया मा बीच रिसोर्ट पर रोजना त्रान लगनो संख प्रदिश दमण मा लगन आयोजन करना ने बमणो लाब थाय छे महमानो लाइव डीजे लगन आने बधानी मजाले शके छे जोके लगन मा सो लोकों ने ज आमंत्रित करवानी गाइडलाइन दमण मा पन लागू करायली छे दमणना बीच पर आवेला किटलाक रिसोर्ट अने किटलाक होटेलों मा छेला एक अट्वाडिया मा एकज दिवस मा रिसोर्ट मा त्रान त्रान लगन प्रसंग योजाई रहा छे जिमा मोटा भागना परिवारों सूरत ना अने आजुबाजू ना हता मार्च मैं नमा पैली बाल लोगडाउन जाहर थेऊ त्यार थी बुकिंग 20 टकाथी पन ओचू हतू कारण के गुजरात अने महरास्ट्र थी आवता प्रवासियो ट्रावेलिंग टाडी रहा हता लोगडाउन नी नवी गाइडलाइन जाहर थे अबाद दमर्ना होटेल माली को पास से आगामी 200 मां लगना घणा बुकिंग्स चे सूरत अने मुंबाई थी पूछ परच मांटे घणा फोन आवे छे कंपल्सरी है तो हमारी टीम एज वल जो जितने भी इवेंट के लोग है उनको सबका टेस्ट होता है ठीक है उनको सबको मास कंपल्सरी है सूरत अमदावादा ने वरोद्रामा चला बे महिना थी लगना नी तैयारियों चाल रही हती पड़ावे नाइट कर्फियू लगाव्या बाद मूटा भागना कलाएंट लगना नुस्तर बदली ने दमण करी नाक्यों चे दमण माटे लाबदाई स्तिती चे कारण के तिमनी पासे लगनाना स्टेज, इवेंट प्लानर, फूड अने डीजे सुधी नी तमाम व्यवस्ता तैयार चे साथेज भावपाण ओचो चे अने फरवाला एक स्थर्च छे, दमण तेमज दमण प्रशासन पण महिमानूने आवकारवा माटे दमण मा अनेक सुविधाव ओभी गरी चे जेती दमण मा लोकोंने तकलीफ पड़े नहीं बिरुरेपोर्ट मन्तवे न्यूज वल्कम बैक, जिश्मा कुर्णा नी परस्तिती सुधर्ता हवे राज्यों मा स्कूल खुलवानी प्रकरिया शरू थाई गई छे किटलाक राज्यों मा महिने स्कूल खुली जो शे, जरे किटलाक राज्यों मा वैक्सेन आवे आब बाद स्कूल खुल शे जुके किटलाक राजे हजुपन स्कूल खुलवाने लईने असमन जस्मा फसाईला चे देशमा हवे कोरुनाने लईने स्थिती सुदुरी रही चे त्यारे चिला 10 महिना थी बंद शाडावने खुलवानी वीचारणा करवामा आवी रही चे परस्थिती सारी थता हवे किटलाक राजोय दीरे दीरे स्कूल खुलवानों ननने करीली धो चे उतराखण मा सरकारी पंदर डिसेंबर थी स्कूल खुलवानों ननने करियो चे ते संबंधित अधिकारियोंने आदेश जारी करी देवाया चे शरुआत मोटा धोरणों थी थशे हरियाना मा 14 डिसेंबर थी धोरण 10 अने बारना स्कूल खुली चे बड एक्जामना करणे अबन्ने धोरण ना विध्यार्थियों ने पहला बुलाव मावी रहा चे जे बाद 21 डिसेंबर थी धोरण 9 अने 11 माटे स्कूल खुली देवा माव उशे महराइश्ट्रमा धोरण 9 थी बार सुधी ना स्कूल गया महीने खुली चुक्या चे बरन्तु कोरणाना करणे 5 थी 8 धोरण ना स्कूल बंध चे सरकार विचार करी रही चे के जो परस्त ती सारी रहषे तो जानिवारी थी नाना धोरणों ना विध्यार्थियों ने पन बुलावा मावी शुकी चे बिहार मा आठ मा धोरण सुधीना स्कूल जल्दी थी खुली शके छे जो के ओरिश्या मा स्कूल खुलवाने लईने सरकार मा असमन जस छे त्या सरकार हाल स्कूल विशे कोई निर्णे लई रही न थी दिल्ली पश्चिम बंगाड हिमाचल प्रदेश राजस्थान मिजोरम मा अवर्षे स्कूल नहीं खुले आ राज्योनी सरकार है ऐलान करी दिधू छे कोरोना वैक्सेन नहीं आवे तिया सुधी स्कूल नहीं खुले एमपी मा पन आठमी सुधीना स्कूल एकतरी समार्च बैजार एकविस सुधी बंग करवानी जाहिरात करी दिधी छे देशना बाकी राजे हजू असमंजस नी परस्तिती मा फसायला छे ते ओहाल कोरोना वैक्सेन आववानी राजोई रहा छे जो भारत मा जानिवारी थी वैक्सिनेशन शरू थाई जाए तो शक्केता अचे के फैबरूरी थी किकलाक राज्यस कूलों ने खोली दे बुरो रिपोर्ट मंतवे न्यूस चीननी साथे सरहत पर चाली रहला तनावनी वच्चे भारते मोटू पगलू भर्यू भारतीय सेना ने दसनी जग्याए पंदर दिवसना दारू गूडानों स्टॉक करवा सरकार नी मंजूरी मड़ी गई चीन पाकिसान माटे भारत यार पंदर दिवसनी जंग माटे से ना सज हतियार अने दारू गूडानों करिरेश स्टॉक पचास हजार करोडना हतियार खरिद्वानी शक्यता चीन अने पाकिसान साथे भारत ना चाले रहला तनावनी वच्चे केंदर सरकारे एक मोटो नेनाई करेश जे प्रमाने हवे केंदर सरकारे भारतीय सेना ने दस दिवसनी जग्याए पंदर दिवसना युद्ध माटे चाले तेटलो दारू गोलानों श्टोक राखवानों अधिकार आपी दिदोशे अनवा अधिकार अने इमर्जनसी खरिदीनी शक्तीनों प्योग करीने सेना आवनार थोडाक मैनाओ माँ पचास हजार करोड रुपया थी वधू रकम खर्च करवानी देश अने विदेश इस्तरोतो थी विभिन प्रकारना रक्षा साधनों अने दारू गोलों खरिद्वा मावश सरकारनों आपगलू चीन अने पाकिसान नी साथे टू फ्रंट वोर नी संभावनाओने जोता तैयार पुकता करवानी दिशामा जुई राश रक्षा बलों माटे स्टोक नी मर्यादा वधारवानों नेने थोडाक समय पहला लेवायो हतो एक सरकारी सुत्राय का यू के दुश्मनी साथे पंदर दिवसनी इंटेंस लड़ाई माटे रिजवत यार करवा माटे किटलाई प्रकारना वैपन सिस्टम अने दारू गुळा खरिद्वा माँ आविराश सेना वने पहला चालेश दिवसनी लड़ाई माटे श्टॉक राखवानी मंजूरी हती परन्तु युधनी बडलाती रीत अने हत्यार अने दारू गुळा ना स्टोरिज मापड़ती मुश्किलियों ने लिधे तैने घटाडी ने दस दिवस करिदवाया उरी हुमला बाद ए एहसास थायो के युध माटे श्टॉक ओछो शे ततले इन रक्षा मंतरी मनहर फारिकार नाने तुरुद्वा मां मंतरा ले सेना नौ सेना अने वायुसे नाना उपफ्रमखोनी नाना की शक्तियोंने 100 करोड रुप्या थी वधारी ने 500 करोड रुप्या करी दिदी हती त्रोने सेनाओने 300 करोड रुप्याना इमर्जनसी फाइनांसियल नो पावर पन आपवामा आवे हतो जेथी करी ने तेवो युद्ध लडवा मां काम आवनार कोई पन साधन खरी दी शकेश भारत अत्यारेची निनी साथे जुडायली सरहत पर तनावनों सामनों करी रहुश साथो साथ पाकिसान ने आड़ी ने आवेली सरह दोद्वारा पन गुसन खोरी निकोशिस तेज थे गई शे चीफ अफ डिफेंस श्टाफ ना जनरल बिफिन रावते केटली ये वकट टू फ्रंट वर नी वाद करी शे त्रोने इसे नावना प्रमुखोरे पन चीन अने पाकिसान ना खत्राने ले केटली ये वकट वाद करी शे चीन नी साथे तनावनी वच्चे भारते केटलाई प्रकारना रक्षा सौधा करी शे असिवाई केटली अस्वदेश्ची डिफेंस अने मिसाइल सिस्टम पन आपन ट्रायल करयाश ब्यूरो रिपोर्ट मन्तवय न्यूज